Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. So welcome है आपका हमारे इस छोटे से प्यारे से यूट्यूब चैनल के अंदर। तो ये वीडियो है जो बच्चे क्लास 11 से 12th में जा रहे हैं उनके लिए आपके Prashant Bhaiya वीडियो लेकर के आए हैं। और यार बहुत सारे बच्चों ने मतलब अप्रैल महीने से ही शुरुआत कर दी होगी class 12th की पढ़ाई, और बहुत सारे बच्चे अभी जून महीने से शुरू कर रहे होंगे। कुछों की कॉलेजेस शुरू हो गई होंगी, कुछों के कॉलेजेस जस्ट अभी शुरू होने वाले होंगे, है ना। किसी किसी के 15 जून से, किसी किसी के 20 जून से, किसी किसी के 10 जून से कॉलेजेस शुरू हो गए होंगे class 12th के एचएससी बोर्ड के, हायर सेकेंडरी के, है ना। तो यार welcome है आपका हमारे YouTube channel New Indian Era पर। और इस चैनल के अंदर आप लोगों को मैं बता दूं, शायद आप लोग को नहीं पता होगा, तो हमारे इस YouTube channel New Indian Era के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी ये चारों सब्जेक्ट बड़े ही शिद्दत से और डिटेल में पढ़ाए जाते हैं। आप अपने प्रीवियस ईयर दोस्तों से आप पूछ सकते हो N I E New Indian Era के बारे में, ठीक है। सो welcome है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हो New Indian Era. सो ठीक है गाइस, आज की इस वीडियो से शुरुआत करेंगे कि यार class 12th को पढ़ने की एक राइट अप्रोच क्या होनी चाहिए, class 12th में किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए, किस तरीके से ऐसा क्या करना चाहिए जिससे class 12th के अंदर आप लोग बढ़िया 90% से ऊपर लेकर के आओ। ऐसे किस तरीके से पढ़ाई शुरू करनी चाहिए, फिजिक्स को कैसे पढ़ना चाहिए, केमिस्ट्री को कैसे पढ़ना है, मैथ्स को कैसे डील करना है, बायोलॉजी के डायग्राम्स को कैसे समझना है और कैसे उसके कॉन्सेप्ट्स को समझना है, कितनी रीडिंग करनी है, ये हर एक चीजें आपको इस वीडियो के अंदर बताई जाएगी। तो बने रहो इस वीडियो में। चलिए शुरुआत करते हैं गाइस। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि आप सबकी फेमस फोकस बैच 2.0 बहुत ही जल्दी आ रही है, जिसका तुम्हें था इंतजार वो घड़ी आने वाली है। और आने वाले इस ट्यूसडे या फिर वेडनेसडे को इस बैच की लॉन्चिंग होगी इसी यूट्यूब चैनल के अंदर, जो कि class 12th के बच्चों के लिए हमारी फोकस बैच फेमस है भाई। इस साल हमारा फोकस बैच 2.0 लॉन्च होगी फॉर class 12th science, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी ये चारों सब्जेक्ट को डिटेल में पढ़ाया जाता है। महाराष्ट्र के सबसे टॉप और बेस्ट फैकल्टीज आपको यहां पर पढ़ाते हैं, जिनको खुद 10 से 15 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है, ठीक है। आप जब उनसे पढ़ोगे, डेमो सेशंस आपको इसी प्लेटफॉर्म में मैं दिखाऊंगा, तब आप लोग बोलोगे भाई मजा आ गया यार, मजा आ गया। जहां लाखों रुपए भर के मजा नहीं आया ना, वो मजा इस फोकस बैच 2.0 के अंदर आया है, ठीक है। एकदम बेसिक से एडवांस लेवल तक लेके जाते हैं आप। बस यार आपको रिजल्ट दिखाएंगे इस साल का, बहुत मजा आएगा, बन रहा है रिजल्ट एकदम धमाकेदार तरीके से, ठीक है। सो फाइनली चलो अपने मेन मुद्दे पर आते हैं। फोकस बैच तो आ जाएगी, आप सबको मिल ही जाएगी, सिलेबस भी बढ़िया दिसंबर तक खत्म हो जाएगा, चिंता की कोई बात नहीं है। अगर अभी तक शुरू नहीं किया पढ़ाई या ट्यूशन वगैरह जा रहे हो तभी भी समझ में नहीं आ रहा है, बढ़िया फोकस बैच आप लोग ले सकते हो, ठीक है। तो चलिए मेन बात एकदम शुरू करते हैं, मुद्दे की बात करते हैं कि how to start your class 12th standard.
बारहवीं की पढ़ाई कैसे शुरू करना चाहिए, कैसे सारे सब्जेक्ट को हैंडल करना चाहिए, किस तरीके से क्या करना चाहिए, चलिए मैं आपको बताता हूं। एक राइट अप्रोच क्या होनी चाहिए, क्या शुरुआत कैसी होनी चाहिए, पहले हम क्या ऐसा करें जिससे class 12th का जो हमारा सबसे बेस्ट से बेस्ट सारे सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स आए। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यार मैं आपको बता दूं, शुरुआत एकदम आसान है। पहले कुछ ऐसे पांच मिस्टेक्स के बारे में बताऊंगा जो सारे बच्चे फॉलो करते हैं और इस वजह से वो बच्चे पीछे हो जाते हैं। वो पांच मिस्टेक्स कुछ इस तरह से। पहली मिस्टेक्स आपकी है फॉलोइंग योर फ्रेंड्स। यार आपका दोस्त, आपका दोस्त ही कभी-कभी आपका दुश्मन बन जाता है और आपको पता भी नहीं होता कि आपके साथ हो क्या रहा है। दरअसल उसको भी नहीं पता होता कि वो क्या कर रहा है। <laughs> वरना आप एक दूसरे के दोस्त ही क्यों बनते। आप समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? ये चीजें आपको समझनी है यार। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अपने दोस्त को ब्लाइंडली फॉलो मत करो, अपनी फैमिली को फॉलो करो, मम्मी पापा को फॉलो करो, मम्मी पापा के शब्दों को फॉलो करो। मैं जानता हूं आप बड़े हो गए हो, हार्मोन्स आपके बहुत ज्यादा उछल रहे हैं, उछलने से रोको और please focus on your goal, not on dash dash dash. ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। सो प्लीज जो आपके दोस्त हैं, आपका अगर दोस्त कहते हैं, चल आज बंक मार के आते हैं, चल आज घूम के आते हैं, चल आज यहां जाएंगे वहां जाएंगे, मानसून का मौसम आ रहा है, ठीक है, यहां वहां जाएंगे, यार please avoid that one. Class 12th standard आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जो लड़का अपने दोस्त को फॉलो करेगा और बुक्स को फॉलो नहीं करेगा, वो लड़का कभी भी class 12th में 90% या 80% या 70% के ऊपर नहीं जा सकता। वो J double E advance, J double E mains के क्राइटेरिया तक को फोकस आगे नहीं कर पाएगा फिर वो। ये बात आप ध्यान रखना क्लियरली। मतलब मैं हर साल यही बच्चों को बताता हूं और जो बच्चा इस चीज को फोकस करके अच्छे से समझ लेता है वो आगे निकल जाता है। ये बात आप ध्यान देना अच्छे से। तो पहली चीज आपकी मिस्टेक यही है कि भाई अपने दोस्तों को बिल्कुल फॉलो मत करो। Please focus on your studies, please focus on your text books, reading and, uh, जितना ज्यादा हो सके न्यूमेरिकल सॉल्विंग, मैथ्स के क्वेश्चंस एंड फॉर्मूला सॉल्विंग, इन सब में आप लोग को ध्यान देना है। देन सेकंड पॉइंट है जीरो डिसिप्लिन होता है बच्चों के अंदर। देखो यार क्या होता है ना, टीचर ने होमवर्क दिया, अरे कल कर लेंगे, अरे फिजिक्स का पहला चैप्टर खत्म हो गया, अरे अभी तो दिसंबर तक का टाइम बाकी है, दिसंबर में पढ़ लेंगे। यार ऐसे थोड़ी होता है। अगर इस तरीके से सब लोग सक्सेस ला रहे होते ना, ऐसे इस तरीके से सब लोग आगे दुनिया में बढ़ रहे होते ना, तब तो हो चुका है फिर यार, तब तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, डिसिप्लिन की जरूरत ही नहीं है, कोई प्लानिंग और कोई स्ट्रेटजीज की जरूरत ही नहीं है, कोई रोड मैप, मैप की जरूरत ही नहीं है। फिर समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? सो यार कुछ बच्चों के अंदर जीरो डिसिप्लिन होता है, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो। मोबाइल मिल गया है, बढ़िया इंस्टाग्राम चालू है, चैटिंग कर रहे हो, बाबू थाना थाया कि सो गया, क्या कर रहा है, मुझे कल मैसेज नहीं किया, ये सारी चीजें चल रही हैं।
तो प्लीज यार class 12th में हो, 17 साल की उम्र है, क्या कर रहे हो? 10 रुपए अभी नहीं कमा रहे रहोगे। तुम में से कोई एक दो बच्चे हो सकते हैं जो इस वीडियो को देख रहे हो, शायद अर्निंग करते होंगे, बट सारे नहीं कर रहे हो। मम्मी पापा कल अगर अंडरवियर छीन लेना तो वो भी नहीं पहन पाओगे। तो प्लीज यार फोकस ऑन your studies, उनको प्राउड फील कराओ, मॉम डैड को अपने प्राउड फील कराओ यार। उनको ऐसा होना चाहिए कि मेरा बच्चा, फक्र होना चाहिए यार कि मेरा बच्चा पढ़ रहा है, मेरी बच्ची पढ़ रही है, इसके ऊपर जो मैं पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूं या कर रही हूं ये यार बहुत ज्यादा वर्थ इट है, सही कर रहा हूं मैं यार। अपने पापा को ऐसा, आपके पापा को लगना चाहिए। लेकिन आप हो कि आपको घंटा ही फर्क नहीं पड़ता है कि क्या चल रहा है घर में, क्या फैमिली में चल रहा है, जीरो डिसिप्लिन। कैसा भी कॉलर वीलर टाइट करके क्लास में पहुंच गए, ऐसे कॉलेज में पहुंच गए, कुछ भी पहन के यहाँ वहां, बस अच्छा बैग चाहिए, नए कपड़े चाहिए, नए जूते चाहिए, बस यही चल रहा है। नई किताबें नहीं चाहिए, किताबों के नए कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना है, नए नए एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं करना है, डाइजेस्ट में से क्वेश्चंस की learning, previous year question paper में से क्वेश्चंस नहीं करना है आपको, बाकी आपको सब कुछ करना है ये सारी चीजें छोड़ के। यार ऐसे में कभी फोकस आप नहीं कर पाओगे, कभी जीवन में आगे नहीं जा पाओगे, ये बात ध्यान रखना। यार पता है ना, आपने एक चीज देखी होगी हमेशा कि जो बंदा जितना मेहनत करता है, जितना रगड़ता है खुद को, उतना ही वो चमकता है। रगड़ोगे नहीं तो चमकोगे कैसे, सिंपल सी बात है, ठीक है। थर्ड पॉइंट है नो प्लान। बहुत सारे बच्चे होते हैं अभी भी जून महीना शुरू हो गया, मान लो चलो यही तो पढ़ाई का मौसम शुरू हो रहा है, अभी तो सारे बच्चे शुरू करते हैं पढ़ाई, है ना। कुछ बच्चे पहले से शुरू कर चुके होंगे, अच्छे बच्चे जो होते हैं, बट 90% बच्चे अभी से ही शुरू करते हैं और वो भी 85-90 के ऊपर अचीव कर लेते हैं साइंस में। तो यार एक बात आपको बताता हूं, आधे बच्चों को तो प्लानिंग ही नहीं होती है, भाई मैं शुरुआत कैसे करूं, कोई Roadmap नहीं है। अरे प्लानिंग की तो दूर की बात है, Roadmap दूर की बात है। Roadmap तो तब बनाया जाता है ना, आप गूगल मैप में जाके डेस्टिनेशन को डालते हो ना कि मुझे यहां पहुंचना है। सपोज मैं एक बार पुणे जा रहा था तो मैं डालूंगा ना भाई पुणे में मुझे जाना है, फर्गूसन कॉलेज में मुझे पहुंचना है, मैं डालूंगा कि नहीं डालूंगा? सिंपल सी बात है ना। तो उसी तरीके से आप लोग का भी एक गोल होगा तब तो आप Roadmap बनाओगे। आपका गोल ही नहीं होता आधे बच्चों का, बस आते हो सुबह उठते हो, बढ़िया एक्सक्रीशन करते हो, फिर डाइजेशन के लिए फूड इंटेक करते हो, पहुंच जाते हो क्लासेस या कॉलेजेस और बढ़िया लास्ट बेंच में बैठ के नींद मारते हो, फिर घर चले आते हो। मम्मी को लगता है मेरा राजा बेटा बढ़िया पढ़ के आया है, राजा बेटा तो वहां सिर्फ घूम के और नींद लेके और दूसरों को देख करके आया और कुछ नहीं। तो कोई प्लानिंग ही नहीं होती लाइफ की, आप समझ रहे हो, कोई गोल ही नहीं है लाइफ का। यार ऐसे मत करो, थोड़ा सा तो यार समझो अपनी फैमिली की सिचुएशंस को, अपने आप को। हाँ अगर आप अंबानी के घर से हो तो चिंता की बात नहीं, तब तो आप ये वीडियो नहीं देख रहे रहोगे, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना। तो कोई प्लान नहीं होता, यही ऐसे बच्चे फ्यूचर में फेल हो जाते हैं। तो प्लीज यार make your plan, make your strategy. और इन सबसे भी पहले ऊपर है आपका एक गोल होना चाहिए कि मुझे 12th standard में इतने मार्क्स लाना है, वरना मैं 12th पढ़ ही क्यों रहा हूं, फिर मैं क्यों पढ़ाई कर रहा हूं, क्यों आप फॉर्म भर रहे हो, क्यों कॉलेज जा रहे हो, छोड़ दो ना, भाग जाओ कहीं।
अगर आपको कॉलेज नहीं जाना है, class 12th में नहीं पढ़ना है, तो फिर आप क्यों फोकट में पैसे बर्बाद कर रहे हो? लीव it यार, छोड़ दो पढ़ाई, नहीं पढ़ना है तो। और अगर पढ़ रहे हो तो फिर गोल बनाओ, प्लान बनाओ, रोड मैप बनाओ, फोकस करो, स्टडी करो, मार्क्स अचीव करो, आगे निकलो। ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, ठीक है। इसके बाद है कोई भी गोल नहीं, वही मैंने बता दिया, विदाउट गोल यार प्लानिंग की दूर की बात है, गोल ही नहीं होता बच्चों का। और लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट, not making notes, ये सबसे बड़ी चीज है। चलो ठीक है, कुछ बच्चे तो होते हैं यार कि एवरेज होते हैं सब। अब मैं ऐसा बोलूंगा ना यार कि सारे बच्चे थोड़ी 90% ला लेते हैं, सारे बच्चे थोड़ी 80 प्लस 70 प्लस पहुंच जाते हैं। कुछ लोग गेमिंग में करियर बनाना चाहते हैं, कुछ डांसिंग में, लेकिन उनको class 12th की सर्टिफिकेट चाहिए होती है। तो यार लेकिन उन बच्चों में एक और कमी होती है यार, आप कुछ भी कर रहे हो लेकिन एटलीस्ट जो टीचर आपको लिखवा रहा है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए या बोर्ड में जो भी टीचर लिखवाता है, एटलीस्ट आप लोग उसकी नोट्स तो बना सकते हो ना यार। आप लोग आखिरकार उसकी एक नोट्स तो आप प्रिपेयर कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? आखिर टीचर लिखवा रहा है मोशन के definition, circular motion, angular displacement, rotational dynamics के बहुत सारे क्वेश्चंस है ना, UCM, non UCM, angle of banking, हर एक टीचर आपका करवा रहा है, करंट इलेक्ट्रिसिटी चल रहा है, केसीएल केवीएल वगैरह शाहिद सर बढ़िया पढ़ा रहे हैं। तो हर एक चीजें आपकी चल रही है यार। बायोलॉजी में मैं आपको ले रहा हूं हर एक चीजें, केमिस्ट्री के अंदर सॉलिड स्टेट मैंने शुरू कर दी, तो ये सब चीजें आपकी चल रही हैं, लेकिन आप नोट्स नहीं बना रहे हो खुद की, तो आप काम चोरी कर रहे हो यार, ये तो एटलीस्ट मत करो यार। टॉपर लोग को भी एक ही सजेशन दूंगा, आप प्लीज ध्यान रखना, अगर आप लोग नोट्स मेकिंग अच्छी करते हो ना, आप लोगों को फ्यूचर में इससे बहुत फायदा होगा। लाइक एग्जाम के एक दिन पहले, या फिर पढ़ने में मजा आएगा सेमेस्टर के एग्जाम के एक दिन पहले, यूनिट टेस्ट एग्जाम के एक दिन पहले, आप लोग का बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। सो प्लीज यार, नोट्स बहुत कलरफुल, बहुत सुंदर, जिसको पढ़ने का मन करे, बहुत नॉलेज से भरा हुआ। दो चीज हमेशा नोट्स मेकिंग में ध्यान रखना चाहिए कि अगर टीचर कुछ लिखवा रहा है वो तो आपको फटाफट नोट डाउन करना ही है, प्लस जो टीचर बोलता है उस चीज को भी आपको फटाफट अपने बुक में नोट डाउन करना चाहिए, और कलरफुल तरीके से like blue, black and red pen का इस्तेमाल करके, बहुत सुंदर पेंसिल से डायग्राम्स बना करके, लेबलिंग करके बहुत अच्छी अच्छी आपको डायग्राम्स वगैरह और अच्छे अच्छे नोट्स आपको बनानी चाहिए। तो notes making is an art, और मैंने इसके ऊपर बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस भी दिए, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा नोट्स मेकिंग वाले वीडियो का। सो प्लीज यार आप उस वीडियो को जरूर देखना, ठीक है। बहुत सुंदर तरीके से मैं आपको बता चुका हूं कि नोट्स कैसे बनाना है। या तो आप गूगल में सर्च कर सकते हो, यूट्यूब में सर्च कर सकते हो, notes making strategy by new Indian era, आप सर्च करो, आपको मिल जाएगा वो वीडियो। बहुत ही अच्छे से यार मैंने वहां पे समझाया कि नोट्स आखिर कैसे बनाना है, ठीक है। तो ये बात ध्यान देना। चलो यार अब बात करते हैं कुछ सॉल्यूशंस की। बोलोगे भैया हमेशा प्रॉब्लम प्रॉब्लम सुना देते हो, कुछ तो यार सॉल्यूशन बताओ क्या करना क्या है। देख भाई, step for scoring 95% marks in class 12th standard, ये 10th के बच्चों के लिए भी है, सभी बच्चों के लिए। देखो भाई यार, सबसे पहले तो आपको एक बहुत जरूरी कि आपका एक राइट प्लानिंग होनी चाहिए, आपकी एक राइट strategy होनी चाहिए। विदाउट strategy अगर जा रहे हो तब तो आपका कल्याण हो चुका है। अभी जो बच्चे यहां तक आ ही गए हो, थोड़ा रुकना, आगे आपको सब्जेक्ट वाइज प्लानिंग देने वाला हूं, सो प्लीज वेट हियर, ठीक है। फोकस ऑन your yourself यार, सबसे पहले please be selfish for gaining the knowledge, ये बात ध्यान देना। मैं आपको एक गलत चीज नहीं सिखा रहा हूं, मैं बोल रहा हूं आप सेल्फिश बनो।
ठीक सुना आपने, आप सेल्फिश बनो प्लीज, अपने नॉलेज को गेन करने के लिए प्लीज बी सेल्फिश यार। पता है आपको, पता है नॉलेज एक ऐसी चीज है ना जिसको अगर आप सेल्फिशनेस दिखा के टीचर से छीन रहे हो, लाइक आप टीचर बताओ क्वेश्चन बताओ सर इसका आंसर बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, इसको समझाओ, मुझे नहीं समझ रहा, ये सारी चीजें, यार आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आप गलत नहीं कर रहे हो। हमारे धर्म शास्त्रों में हर चीजें जगह में सिखाई जाती है, नॉलेज को तो ले लेना चाहिए यार, उसको ले लो बस। अगर टीचर दे रहा है तब तो ले लो यार, समझ रहे हो, वो कभी आपको नुकसान नहीं देगा, वो आपको फायदा ही देगा, ठीक है। तो प्लीज यार नॉलेज गेन करने के लिए, एजुकेशन के लिए सेल्फिश बनो। आप पढ़ रहे हो, आपका दोस्त बोलता है अरे ये देख, ये देख कैसा वो दिख रहा है, अरे ये देख, ये देख वो क्या कर रही है, अरे ये देख, ये देख वो जोक मार रहा है, समझ रहे हो आप। प्लीज उसको बोलो भाई यार तू शांत रहे, दो घंटे के लिए पढ़ने आया हूँ, क्या यार तू यही साल सब कुछ चालू रहता है, तो ये प्लीज मत कर, प्लीज मुझे काम में ध्यान देने दे, दो घंटे के लिए तू भी पढ़ना मैं भी पढ़ता हूँ। देखो दोबारा आपका दोस्त कभी बोलेगा नहीं, या तो आपको एक गाली देगा या तो दूसरा ये बोल देगा कि अरे यार क्या तू ऐसा बोल रहा है, तो आया बड़ा पढ़ाई करने वाला, पढ़ाकू कीड़ा, चल तू पढ़, देखता हूँ दोबारा मेरे पास आएगा, यही आपको बोल देगा। लेकिन बोला भाई यार तू प्लीज यार दो घंटे के लिए फोकस कर ले। <laughs> समझ रहे हो, फोकस बैच भी आ रही है New Indian Era ऐप के अंदर, डाउनलोड कर लो जाके फटाफट एप्लीकेशन को, ठीक है। तो यार इसीलिए मैं कह रहा हूं कि प्लीज यार फोकस ऑन स्टडीज, ऐसे बोलना है, ठीक है। तो study for four hours daily. देखो यार एक ऐसी प्लानिंग बनाओ, मैं अभी आपको एक टाइम टेबल भी दूंगा, एक ऐसी प्लानिंग बनाओ जिसमें आप मिनिमम से मिनिमम चार घंटा घर में पढ़ो, other than tuition, other than classes और कॉलेजेस का टाइमिंग, उसके अलावा आपको तीन से चार घंटा की घर में पढ़ाई करनी। कैसे करनी मैं अभी आपको बताऊंगा। टारगेट बेस्ड स्टडी, अब ये क्या होता है, अब आपको मैं ये जब टाइम टेबल दूंगा ना तब मैं आपको बताऊंगा ये होता क्या है। चलिए शुरू करते हैं, ध्यान देना अच्छे से। तो चलो आ जाओ शुरुआत करते हैं। देखो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको मिनिमम से मिनिमम घर में फोर आवर की स्टडी करनी है। अगर आप साइंस के बच्चे हो तो फोर आवर की मिनिमम स्टडी आपको करनी है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपका कॉलेज का टाइमिंग क्या है, अगर आपका कॉलेज टाइमिंग है, मैं एक आपके सामने एक सिनारियो रख रहा हूं, आप अपने हिसाब से भी चल सकते हो। आपके कॉलेज टाइमिंग में मान लो अगर आपका कॉलेज का टाइमिंग मॉर्निंग में है, अब मॉर्निंग में भी मान लो जैसे कि मान लो आठ बजे से आपका कॉलेज है मॉर्निंग में आठ बजे से, और आप मिनिमम दो बजे छूट जाते हो। और एक सिनारियो आपके सामने कुछ ऐसा है कि अगर आपका कॉलेज इवनिंग में होता है और आप कॉलेज जाते हो, कुछ बच्चे इंटीग्रेटेड होंगे लाइक डमी कॉलेजेस से पढ़ रहे होंगे तो उनकी बात अलग है। एक मैं बारह बजे से पकड़ता हूं तो आप मान लो पांच बजे तक आपका कॉलेज है। अब किसी का किसी का रात के नौ बजे तक तो कॉलेज होगा नहीं, हाँ कुछ होती है पापा की परियां, पापा आज एक्स्ट्रा क्लास है, वो बात अलग है। तो कॉलेज टाइमिंग की यहाँ पे बात करते हैं। अगर मान लो मॉर्निंग में आठ बजे से दो बजे तक आपकी कॉलेज है तो प्लीज यार यहाँ ध्यान देना, आप कर क्या सकते हो। तो आप सबसे पहले तो आप यहाँ से आठ बजे से दो बजे तक तो आप कॉलेज में हो, अब आप कुछ नहीं कर सकते इस बीच में। फिर आप क्या करोगे, आप दो बजे कॉलेज से निकलोगे तो मिनिमम से मिनिमम आप तीन बजे घर पहुंचोगे। आप तीन बजे तो घर ही पहुँच रहे हो। अब आपको करना क्या है, आप तीन बजे के बाद से मान लो साढ़े तीन बजे तक आप थोड़ा रेस्ट कर लो, और चार बजे से लेकर के पाँच बजे तक, चार बजे से लेकर के पाँच बजे तक प्लीज़ रिवाइज के लिए टाइम दो इसको। रिवाइज के लिए आप लोग टाइम दे दो। उसके बाद आप लोग क्या करोगे, मान लो आपकी क्लास होती है पाँच बजे से सात बजे तक, पाँच से सात बजे तक आपकी ट्यूशन है, क्लासेस है, आप ट्यूशन जाते रहोगे, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, सात बजे आप जब घर से आओगे तो मैं कहता हूँ आठ बजे से तो पढ़ना शुरू कर सकते हो। तो आठ बजे से लेके ग्यारह बजे तक आपको इसमें स्टडी करनी है। अब आपको इसमें स्टडी में करना क्या क्या है, अब स्टडी में भी मैं आपको बाइफर्केशन दे देता हूँ। देखो स्टडी में भी आप लोग को क्या क्या करना है, स्टडी में भी लाइक आपको सबसे पहले तो रीडिंग करनी है। किसी भी चैप्टर को आप अगर शुरू करते हो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का, तो आपको रीडिंग करनी है। रीडिंग के बाद आपको उसके फॉर्मूलाज याद करने हैं। जब आपको फॉर्मूलाज आ जाएगा ना, तब आप उसके बाद उसके न्यूमेरिकल को सॉल्व करो। और न्यूमेरिकल भी कौन से करोगे आप लोग, एक्सरसाइज वाले न्यूमेरिकल्स आप लोग सॉल्व करोगे। तो आप 11 बजे तक पढ़ाई इस तरीके से करोगे और 11 बजे आप सो जाओगे, वापस से आप सुबह 8 बजे कॉलेज जाओगे, 2 बजे वहाँ से आओगे, 3 बजे आप घर पहुंचोगे, 4 से 5 आप रिवाइज क्या करोगे, जो आपने यहाँ स्टडी की थी उसी का रिवीजन आप एक घंटा रोज करोगे। आप बताओ कौन सा ऐसा बच्चा यार जो फेल हो जाएगा जो डेली इतना करता है। और 11 बजे के बाद अगर आप बहुत एवरेज बच्चे हो, बैक बेंचर हो, तो अपने दोस्तों से गुलू बुलू ठुलू ठुलू कर सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है, बिंदास कर सकते हो यार, अलाउ करते ही इंसान हो यार, ठीक है, ठोकरें लगेंगी तो खुद ही समझ में आएगा, ठीक है। वो कहते हैं ना, खान सर बहुत अच्छा लाइन बोलते हैं यार, <laughs> मुस्कुराना हर लड़की की अदा है और जो इसे प्यार समझे वो गधा है। ये बात आप ध्यान रखना। तो कर लो ठुलू मुलू, बाद में समझ में आएगा कि टाइम वेस्ट हो गया, ठीक है। सो आठ बजे से आपको ग्यारह बजे तक बढ़िया अच्छे से रगड़ के पढ़ाई करनी है, तीन घंटा। एक घंटा आपने यहाँ पढ़ लिया, आपकी चार घंटे की स्टडी हो गई, आपने थोड़ा इंजॉयमेंट भी कर लिया, वैसे भी कॉलेज में कौन सा पढ़ाई हो रहा है, इंजॉयमेंट ही तो हो रहा है, तो आपने वो कर लिया। कभी कभी होशियार बच्चे जो होते हैं वो कॉलेज ना जा करके वो अपना ये जो इनका आठ घंटे का टाइम है ना, उसको भी कुछ बच्चे स्टडी में देते हैं और ऐसे बच्चे ही 90% के ऊपर अचीव करते हैं। आप समझ रहे हो क्या कह रहा हूँ मैं? ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। क्लियर हो गया? ये बातें समझ गए। चलो इसी तरीके से इवनिंग बैच का टाइमिंग बनाते हैं, तो आ जाओ। अब इवनिंग बैच का क्या है, मान लो ये 12 बजे से 5 बजे तक तो कॉलेज जाएँगे, तो अब इवनिंग बैच के बच्चों का मोस्टली मॉर्निंग में 8 एम से मान लो 10 एम तक इनका इनका क्लासेस होता रहेगा। मान लो मैं एक सिनारियो दे रहा हूँ, इसी तरीके से कुछ आपका भी होगा।
आपका भी स्कूल जहां भी आप अमरावती, नागपुर, पुणे, सोलापुर, कोल्हापुर, आप कहीं भी रहते हो, लातूर या वगैरह कहीं भी अगर आप रहते हो, तो आपका भी कुछ इसी तरीके से क्लासेस का टाइम दो घंटा, छह से आठ घंटा कॉलेजेस, अगर डमी कॉलेज है तो पूरा टाइम आपको घर में मिल गया। इसी तरीके से आपकी भी strategy एक बन सकती है, बस आप लोग यहाँ पे फोकस करो। तो आपका क्लासेस का टाइम आठ से दस होना चाहिए। मान लो मॉर्निंग में अगर आपका बारह बजे से कॉलेज है या किसी किसी का ग्यारह बजे तक होगा, थोड़ा एक दो घंटा आप अपने से भी टाइम थोड़ा बनाओ, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, दस बजे आप यहां से निकलोगे, तो मान लो अब आप यहां से करोगे क्या, तो टेन थर्टी तक आप घर जाओगे, टेन थर्टी से लेकर के ग्यारह तीस तक आप लोग क्या करोगे, थोड़ा सा आप रिवीजन कर सकते हो, आप पूरा रिवीजन यहाँ पे कर सकते हो अगर टाइम मिला तो, वरना कुछ स्नैक्स वगैरह ले लो, पढ़ना मत यहाँ पे चलता है, या तो क्लासेस में ही रुक के आप स्टडी रूम वगैरह होंगे तो आप वहां पे पढ़ सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की पढ़ाई। आप बारह से पांच तो आप कॉलेज में चले गए, अब वहां से आप आओगे, मान लो छह बजे आप घर पहुंचोगे, छह बजे आप कहां पहुंचोगे, घर पहुंचोगे, ठीक है। अब जब छह बजे आप घर पहुंच रहे हो तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद कुछ नहीं होगा, मोबाइल थोड़ी चलाओगे, अच्छे बच्चे मोबाइल नहीं चलाते इंस्टाग्राम, ठीक है। तो छह बजे के बाद हो गया, आप सात बजे से पढ़ना शुरू करोगे, तो सात बजे से आठ बजे तक तो आप रिवीजन करोगे, रिवीजन करोगे। लड़कियां बोलेंगी भैया आठ बजे तक रिवीजन कर लिया, प्लीज आठ बजे सास बहू आता है देख लेने का टाइम दे दो प्लीज भैया प्लीज। अरे सास बहू मत देखो, तुम खुद ही बहू बनोगी आगे चल के, तो अपने आप को देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे जब आठ बज जाएगा तो एक घंटा आप रिवीजन करोगे और आठ बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक आपको भी पढ़ाई करनी है। तो ग्यारह बजे तक आप लोग पूरा स्टडी करोगे, समझ रहे हो, स्टडी जो किया उसी का यहाँ पे रिवीजन। इस तरीके से आप भी बढ़िया चार घंटा पढ़ रहे हो, ये बच्चे भी बढ़िया चार घंटा पढ़ रहे हैं, हो गया आपका टाइम मैनेजमेंट। अब इस टाइम मैनेजमेंट को जो बच्चा फॉलो कर लेगा, मैंने मॉर्निंग इवनिंग कॉलेज की बैच के हिसाब से आपका डिसाइड कर दिया। अब जो बच्चा इस चीज को फॉलो कर लेगा भाई, वो बच्चा तो यार मस्त मार्क्स निकालेगा, लेकिन एक दिन के फॉलो करने से नहीं होगा, लगातार नवंबर दिसंबर महीने तक लगातार आपको इस चीज को फॉलो करना पड़ेगा। आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं, लगातार आप लोग को इस चीज को फॉलो करना पड़ेगा, तब जाके आप ये सारे मार्क्स को अचीव करोगे। ये बातें आप लोग ध्यान में रखना, ठीक है। क्लियर हो गई बातें इतनी, चलिए बढ़िया है। अब अगर आपने इतना सीख ही लिया है, अब लास्ट में आपको एक बात बताता हूं कि भाई टारगेट बेस्ड स्टडी क्या होती है। तो कुछ बच्चे इस तरीके से टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ते हैं और कुछ बच्चे टारगेट बेस्ड स्टडी करते हैं। लेकिन ये जो स्टडी का तरीका है ना, मतलब अच्छा तरीका है, बहुत सारे बच्चे इसको फॉलो कर भी लेते हैं यार, ऐसा कुछ नहीं है। बट मैं आपको बताता हूं ना कि ये बच्चे बहुत कम फोकस कर पाते हैं। लाइक क्या होता है ना कि आप लोग का मान लो आठ बजे से लेकर के और दो बजे तक आपका मान लो कॉलेज है, उसमें प्रैक्टिकल सेक्टिकल दुनियादारी सब हो जाती है, आपका कॉलेज हो गया। फिर उसके बाद आठ से दो कॉलेज, आप लोग मान लो तीन बजे को घर में आते हो।
फिर आप लोग तीन बजे घर में आते हो तो तीन से चार बजे तक आपको एक पढ़ने का टाइम मिलता है। फिर उसके बाद पांच बजे मान लो आपका सपोज क्लासेस होती है तो पांच से लेकर के सात बजे तक, फिर आप लोगों को आठ बजे से फिर से एक घंटा गैप ले लो और आठ बजे से आप लोग ग्यारह बजे तक पढ़ सकते हो। अब ये टाइमिंग आपकी, मैंने टाइम टेबल नहीं दिया, ये this is not time table, मैं ये टाइम अवेलेबल टाइम की बात कर रहा हूं। आपके पास इतना ही टाइम अवेलेबल है, इतना ही टाइम आपके पास अवेलेबल है पढ़ने को। अगर आप कॉलेज, ट्यूशन, घर में देख लो स्टडी का, ये स्टडी टाइम है, इतना स्टडी को आपको टाइम बचता है, ठीक है। ग्यारह बजे के बाद आप नींद लो, चाहे अच्छा होगा आपके लिए, और चाहे तो आप ठुल्लू मुल्लू से लग जाओ, ठीक है। यहां ध्यान दो अभी। सो अच्छे बच्चे करते क्या है, इस टाइम का यूटिलाइजेशन टारगेट बेस्ड स्टडी में करते हैं। अब टारगेट बोले तो वो टारगेट बुक खरीद के नहीं बोल रहा हूं मैं, समझ रहे हो। टारगेट का मतलब यहां पर यह होता है भैया कि आपने अपने आप को ग्यारह बजे सोने के बाद रात में टारगेट दिया था कि जो मेरा नेक्स्ट डे होगा वो नेक्स्ट डे को मेरा मैं क्या पढ़ाई करूंगा। कल मेरा रोटेशनल डायनेमिक्स का छह पेज पढ़ के याद करके, फॉर्मूला याद करके, उसके सॉल्व एग्जांपल, न्यूमेरिकल, उससे related previous year question paper, daily practice problem that is DPP, hand written notes, सब मेरा हो जाना चाहिए। ये होता है टारगेट। अब चाहे उसके लिए मुझे कॉलेज जाना पड़े, चाहे मैं बंक मार दूं कॉलेज का, चाहे मैं घर में बैठ के पढ़ूं, चाहे मैं क्लासेस जाऊं, या फिर मैं स्टडी करूं, मेरा कुछ भी करके मेरा होना ही चाहिए इतना। ऐसे बच्चे होते टारगेट बेस्ड वाले, और वो मर के रो के पढ़ पढ़ के अपना वो टारगेट कंप्लीट करते हैं। तो अगर ऐसे बच्चे बहुत कम होते हैं, लेकिन अगर आप चाह लो तो आप अचीव कर सकते हो, इस तरीके से पढ़ाई कर सकते हो, वरना आपके सामने टाइम टेबल के हिसाब से भी पढ़ाई का मौका मैंने यहाँ पे दे रखा है। क्लियर हो गई बातें, मैं क्या कह रहा हूँ, ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी, समझा? तो इस तरीके से आप अच्छा पढ़ सकते हो। अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको और बता दूं। देखो भाई, एक बात क्लियर है कि चाहे फिजिक्स हो और चाहे केमिस्ट्री हो, मैं थोड़ा सा आपको चीजें बता दूं, और चाहे बायोलॉजी हो और चाहे मैथ्स हो, थोड़ा सा आप लोग को यहां पे फोकस करना है, हर एक चीजों को ध्यान दो। अब देखो जो फिजिक्स है ना, फिजिक्स में प्लीज यार अपनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाओ। अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर नहीं तो शायद आप फंस जाओगे। दूसरी चीज है, जितना ज्यादा हो सके न्यूमेरिकल्स करो। और एक बात और ध्यान रखना, न्यूमेरिकल्स आपको तभी आएगा जब आपको डेरिवेशंस आएंगे। डेरिवेशंस का मतलब समझता है थियरी, डेरिवेशंस के बाद आपको फॉर्मूला आएगा और दूसरी चीज आपको कैलकुलेशन आएगा, तभी तो जाकर के आप लोग न्यूमेरिकल को अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। न्यूमेरिकल मतलब वर्ड प्रॉब्लम्स जो एक्सरसाइज में या एक्स्ट्रा में होती हैं, समझ रहे हो क्या कह रहा हूं? तभी आप लोग बच्चा पार्टी इसके एमसीक्यूज भी कर पाओगे। समझा कि नहीं समझा? ये बातें आपको क्लियर हो गई। सेम तरीके से केमिस्ट्री में जो फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट है।
जो फिजिकल केम है उसके लिए भी आपको सेम मेथड फॉलो करना है। जब तक आपको डेरिवेशन, फॉर्मूला और कैलकुलेशन नहीं आता तब तक आप कभी भी न्यूमेरिकल नहीं कर पाओगे, एमसीक्यूज तो दूर की बात है। तो ये थोड़ा ध्यान देना, मतलब पहले आपको क्या करना है, पहले अंडरस्टैंडिंग बनाओ जिस जो कि आपको टीचर से मिलेगी। आप लेक्चर लेको लेक्चर को ज्वाइन करोगे, टीचर से पढ़ाई करोगे, अंडरस्टैंडिंग बनेगी, तब आपको डेरिवेशन समझेगा, फिर आप उससे रिलेटेड फॉर्मूला को समझोगे, फिर आपको कैलकुलेशन आएगा और तब जाके आपका एमसीक्यूज वगैरह सब क्रैक होगा और आप अच्छे से न्यूमेरिकल वगैरह सब कर पाओगे। सेम तरीके से फिजिकल केमिस्ट्री के चैप्टर वन से लेके सिक्स तक के ऐसा ही होगा। रही बात ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बच्चा पार्टी, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चार्ट मैं आप लोगों को सब प्रोवाइड करूंगा इसी चैनल के अंदर, तो ध्यान देना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको क्या करना है, आपको बनाना है फ्लो चार्ट, जैसे कि halogen derivative chapter, alcohol, phenols, ether, aldehyde, ketones, carboxylic acid, इन सभी के आपको फ्लो चार्ट बनाने हैं। लाइक अल्कोहल किससे रिएक्शन करता है, अल्कोहल से क्या क्या रिएक्ट होता है, एल्डिहाइड से क्या क्या होता है, एल्डिहाइड किससे रिएक्शन करता है, आपको ये हर एक चीजें पता होनी चाहिए। और इसके लिए आप एक बड़ा सा कार्डबोर्ड लेकर के एक बढ़िया सुंदर फ्लो चार्ट बनाओगे, समझ रहे हो। और जो बच्चा फ्लो चार्ट बना लेगा, मुझे ना इस इंस्टाग्राम आईडी में जरा भेज देना कितना अच्छा आप लोग बनाते हो, जरा मैं चेक करूंगा, प्रशांत अंडरस्कोर टी नाइन। और सेम तरीके से बायोलॉजी, बायोलॉजी का सबसे पहला हथियार एक ही है भैया कि आपको रीडिंग होनी चाहिए। अगर आपको रीडिंग नहीं आती तो आप फंस जाओगे। रीडिंग के बाद आपको डायग्राम अच्छे से बनाने आना चाहिए। आंख बंद करके एक बार डायग्राम की स्टडी करो, देन उसको खुद से बनाने की प्रैक्टिस करो। सबसे इंपॉर्टेंट, बच्चा आराम से 80 के ऊपर जा सकता है अगर पूरा का पूरा एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कर ले। एक्सरसाइज, जिस बच्चे को स्पेलिंग नहीं, कुछ बच्चे टेंथ में हिंदी मराठी मीडियम के होते हैं तो स्पेलिंग अगर उनकी प्रॉब्लम है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है रीडिंग। बायो जितना ज्यादा रीड करोगे उतना आएगा, और रीडिंग नहीं करोगे तो नहीं आएगा, ड्रॉप कर लो, ज्यादा अच्छा रहेगा। बात करते हैं मैथ्स की, तो मैथ्स वन के अंदर अगर मैं बात करूं तुम्हारा मैथ्स वन, तो तुम सिर्फ मैथ्स वन भी अगर अच्छे से सातों चैप्टर कर लेते हो तो आप अच्छा खासा 80 प्लस स्कोर कर सकते हो। लेकिन अगर वहीं पर मैथ्स टू का अगर आप लोग चैप्टर नंबर सेवन और एट कर लेते हो तब तो आप पूरे मैथ्स में 90 के ऊपर चले जाओगे, समझ रहे हैं? तो ये भी एक strategy है। मैथ्स टू लोगों को हार्ड लगता है क्योंकि उनको ट्रिग्नोमेट्री नहीं आती, उनको डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के फॉर्मूला याद नहीं होते हैं, इसी वजह से उनको मैथ्स टू हार्ड लगती है। बस यही दो चीजें होती हैं। और मैथ्स वन में इतने सारे फॉर्मूला नहीं होते, सिर्फ ट्रिक्स होती हैं, तो इसलिए मैथ्स वन आ जाता है, समझ गया? तो ये एक राइट strategy है। आई होप तो आपको इस वीडियो में आपको दमदार नॉलेज मिली होगी, आपको मजा आया होगा धमाकेदार तरीके से। कौन से तरीके से? धमाकेदार तरीके से, समझ रहे हो? सो मेरा एक ही लाइन है यार, जो मैंने आपको बताया उसे याद रखना, वीडियो के बंद होने के बाद उसे भूल मत जाना, याद रखना, बचपन का प्यार कभी भूल नहीं जाना रे, याद रखना। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? सो याद है तो आबाद है और भूल गए तो बर्बाद है।
इसी के साथ गाइस बताऊंगा कि फोकस बैच आ रही है, धमाकेदार तरीके से आ रही है भाई, धमाकेदार तरीके से। तो coming soon focus batch 2.0 for class 12th PCMB science, ठीक है, ध्यान देना। सो, आपको फोकस रखना है कि फोकस बैच आपकी आ रही है, ट्यूसडे या वेडनेसडे को आ जाएगी। So download new Indian era application, okay. और आप लोग class 12th में अगर आप हो, क्लास 11th से आप class 12th में जा रहे हो, आप सबकी पढ़ाई अभी तक शुरू नहीं हुई है या शुरू हो भी गई तो आपको कॉन्सेप्ट्स अगर समझ में नहीं आ रहे हैं, सो फोकस बैच 2.2 आप लोगों के लिए आ रही है class 12th के लिए, जिसमें पीसीएमबी ऑल सब्जेक्ट आपके पढ़ाए जाएंगे। धमाकेदार टीचर से, दमदार टीचर से, जो अपने फील्ड के एकदम महारथी हैं, उनसे आप लोगों को सिखाया जाएगा चारों subject, physics, chemistry, maths, biology. तो New Indian Era एप्लीकेशन अपने प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लो और इंतजार करो फोकस बैच के शुरू होने का, और जल्दी ही धमाकेदार तरीके से आप लोग पढ़ना शुरू कर दोगे। दिसंबर तक पूरा सिलेबस कंप्लीट होकर के आप लोग मस्त मार्क्स निकालोगे class 12th के अंदर। सो ये फुल लेंथ बैच होने वाली है गाइस, ठीक है। सो जल्दी जाओ, ऐप को डाउनलोड करो और बैच को एंजॉय करो। Okay, so guys, thank you so much for watching this session. Thank you so much. Bye bye, take care, love you a lot, bye bye.